मंत्री डॉक्टर किरोडी लाल मीना ने कहा कि अस्पताल में किसी भी तरह की अनियमित्ता बरदाश्ट नहीं की जाएगी। किरोडी लाल मीना ने कहा कि अस्पताल में किसी भी तरह की अनियमित्ता बरदाश्ट नहीं की जाएगी। किरोडी लाल मीना ने कहा कि अस्पताल में किसी भी तरह की अनियमित्ता बरदाश्ट नहीं की जाएगी। वही बंद पड़े कूलर पंखो को देखकर भड़क उठे किरोडी लाल कहा इतनी गर्मी में लोग इलाज कराने आते हैं या मरने के लिए। बहुत हुई लापरवाही अब सरकार बरदाश्ट नहीं करेगी। मंत्री डॉक्टर किरोडी लाल मीना ने कहा कि अस्पताल में किसी भी तरह की अनियमित्ता बरदाश्ट नहीं की जाएगी। शुक्रवार को सवाई माधोपुर के दौरे पर थे किरोडी लाल मीना। इस दौरान किरोडी बाबा ने जिला अस्पताल का ओचक निरीक्षन कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। निरीक्षन के दौरान किरोडी बाबा को हॉस्पिटल में कई तरह की अव्यवस्थाएं मिली। जिसके बाद तो बाबा का गुस्सा सात्वें आस्मान पर पहुँच गया। मीना ने हॉस्पिटल के पीएमो और डॉक्टर्स को कड़ी फटकार लगाई, कहा कि अस्पताल में किसी भी तरहे की अन्यमित्ता बरदाश्ट नहीं की जाएगी, वही बंद पड़े कूलर पंखो को देखकर भड़क उठे किरोडी लाल कहा इतनी गर्मी में लोग इलाज कराने आते हैं या मरने के लिए, बहुत हुई लापरवाही अब सरकार बरदाश्ट नहीं करेगी। बहुत हुई लापरवाही अब सरकार बरदाश्ट नहीं करेगी। बहुत हुई लापर बरदाश्ट लापरवाश्ट नहीं नहीं करेगी।